तू ही सागे है तू ही किनारा सदगुरु, गुरुदेव, मुख्य गुरु के गुरुजी आब दाज भाव भर्या शब्दो छे आशब्दो ना उच्चारण माज लागणी छे, भब्ती छे और शर्णागती छे गुरु मलवा और गुरु करवा बे अलग वातों छे कारण मलवा ए नियती दत्त छे और करवा ते व्यक्ति गत छे साची वाद तो ए छे के गुरु करया कराई नहीं गुरु तो अनायासे दिव्यक रुपाये अहो भग्ये आवीने मले। आजकाल गुरु करवानी होड लागी छे। पोताना पग पर पन्न उभा थेला बालकना कान फुकवा कितला गुरु घंटालो पंदाल बांदीने प्रतिक्षामा छे। तमें गुरुने धालीलो तिन चा गुरु तमने मनमा वस्ता करे एनू महात्म छे। अमारा एकती उत्साईक लाकार पोताना मेत्रन गुरु वारमवार चाहर मा गणाव्या करे छे। पन्पेला गुरु ओये क्यारे खोते मसे किदू न थी कि आजन मारो शिष्य छे। गुरु करवामा उतावल होए। गुर मन मले त्या मेलो पन रुदय मले त्यां गुरु भेलो। कोलेज मा भणवानू पूरु थे। अने शांतिने केतन गुरु देव कविवर ना दर्शन माटे जवानी इच्छा दिक्राए पिताजी आगलग्यक्त खरी। पिताजी कहे पेना तु कराँछी जा। मोटा भाईये एक स्वतंत्र धंदो शरू करयो छे। तेने मदद करवा छा। दिक्रो पिताजी नी आग्ना मुझब तैयारी करवा लागयो। पन विजी ये कहीं जुद्धूज विचारी होशे। दिक्रो सखट बिमार पड़े। बिमारी एटली वधी गई कि तेना बच पिताजी जो हूँ जी तो रहूं तो आप कृपा करीने मने शांती निकतन मोकलवानों प्रबंद जरूर करचू। आमारी अदंब्या इच्छा चे। प्रभू कृपा थाई ने दिक्रो बची गयो। तद्दन स्वस्त थाया पची दिक्राए गुरुदेव ने एक तार मो करी पुछावियो। हूँ शांती निकतन आपना दर्शन माटे आविशक हूँ छू। गुरुदेव ने जवाब आपयो। तमे खुशी थी आवो। ए समय आवी गयो ने शांती निकतन तरह प्रयान शलू थाय। पांच दिवसनी लांबी मुसाफरी छतां तेने जरापन थाकन लागयो। उल्टुएना हियामा अतिशय उमंग न आनन्द छलकतो हतो। ए युवान ने एसास थतो हतो के शांती निकतन आ यात्रा एना जीवन ने एक विशेश वलन आपसे। जो के शांती निकतन द्वारे पहुँचे। त्यारे गुरुदेव त्यान ना हता। मांदगीनी सारवार माटे बेचार दिवस पहलाज कलकत्ता गयेला। पना तो शांती निकतन। दिनबंदु एंडुजे वालती स्वागत करी युवान ने सिक्षकों नी साथे निवास आपयो। दस दिवस पछे गुरुदेव पाँचा फर्या के जे युवान ना त्या निवास नो चलो दिवस आतो। दिनबंदु एंडु तेने गुरुदेव ना दर्शन करवानी गोठवन करी आपी। पन साथे कई हूँ। गुरुदेव हजी बव अशक्त छे। तेथी तेवो तमने पाँच मिनित थी वधारे वकट नहीं आपी शके। प्रणाम करी ने युवान उबो रहो अने एमज चार मिनिट विती गई। न तो बेस्वा करी। न तो करवात करी। मन मा पार विनानू दुख हतु। पन समय पूरो थवा लाक्ना गुरुदेव पासे थी विदाय लेवा माटे युवान ने प्रणाम कर्या अने जाने चमतकार थायो। कविवरे पोतानों जम्णों हाथ युवान न माथा पर मुकी। तेनी आखो मा जोई न कहुँ। हुँ तमने जन्म जन्मान तरती ओड़खू शुँ। मारा आश्रम मा तमारा माटे एक आसन खाली चे। तमे हवे एना पर बेसी चाओ। आ शब्दो साब्डी ने अहो भावती युवाने गुरुदेवने साष्टांग प्रणाम कर्या। आ प्रणाम करती वक्ते युवानने लागिय। के मारा हैयान द्वार चारे दिशावों मा उकली गया छे। अने विशाल जगते तेमा प्रवेश कर्यों। जगत अने मारी वच्चे कोई जातनी दिवाल हवे न थी रही। एतलुद नहीं पन जगत अने मारी वच्चे तता जगत ना सरजनहार अने मारी वच्चे प्रीतीन और पूल बंढ़ाए गयो छे। हवे हुँ सरहदी के पंजाबी के भारत वासी न थी। हुँ बधानों चूँ अने बधां मारा माँचे। बस ते समय थी युवान संकिर्णता रहित माने भी बनी गयो। अने कभी वर तेना गुरुदीव बनी गया। युवान ते घड़ी थी शांती नेकेतन मां शिक्षक तरीके कारियरत थायो। अध्यात्म अने सुफी मार्गना सादक, पुझ्य मोटा अने महत्मा गांधी ना निकट्तम सेवक अने संत कोटीनू जिवन जिवनार पंडित गुरुदयाल मलिक जीने आरिते कभी वर तागोर गुरु तरीके मल्या। मलिक जी कहे छे के गुरुदेव पासे अपने सूरजना उपासत्ते इने दूर थी प्रणाम करता रहूं। तू ही सागे है तू ही किनारा रूंडता है तो किसका सहारा रूंडता है तो किसका सहारा